क्या आप जानते हैं बार बार हाथ धोना, बार बार सफाई करना एक मानसिक बीमारी का लक्षण है। अगर आप इस मानसिक बीमारी के बारे में नहीं जानते हैं तो आज की इस वीडियो में पूरी डिटेल जान लीजिएगा। मानो तो मौज है, वरना समस्या तो हर रोज है। मैं rajender jodhpuria आज की इस वीडियो में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। Contamination OCD, OCD 11 प्रकार की होती है। उसमें सबसे ज्यादा जो प्रकार पाया जाता है वो है saaf safai wali ocd या गंदगी वाली OCD. और इस OCD के विषय में खास बात यह है कि यह OCD 80% महिलाओं में पाई जाती है। जो क्लीनिंग वाली OCD है, इस OCD को क्लीनिंग OCD भी कहते हैं, क्योंकि इस OCD से पीड़ित इंसान क्लीनर होते हैं, वो साफ सफाई के मुरीद होते हैं। हाँ, कहीं भी जाएंगे और वहां से वापस आएंगे तो हाथ जरूर धोएंगे, नहाएंगे, धोएंगे, कपड़े भी बदलेंगे। और जहां जहां पर उनको शक वहम रहेगा कि यहां यहां पर कुछ टच हुआ है या गंदगी लगी है, उस स्थान को साबुन से भी धो डालेंगे। तो इस OCD को Contamination OCD कहा जाता है। और ये OCD महिलाओं की OCD है। इस OCD से पुरुष बहुत कम पीड़ित होते हैं, ज्यादातर 80% महिलाएं ही इस OCD से पीड़ित होती है। और खास डेटा जो मैंने तैयार किया है वो इस प्रकार है कि इस OCD से पीड़ित इंसान यूपी बिहार में ज्यादा है, जो उच्च वर्ग है। आर्थिक आधार पर तीन वर्गों में समाज को बांटा गया है, निम्न स्तर, मध्यम स्तर और उच्च स्तर। इस परेशानी से ग्रसित महिलाओं की संख्या अपर क्लास में, मिडिल क्लास में ज्यादा पाई जाती है। लोअर क्लास में ये OCD अपेक्षाकृत कम पाई जाती है। और इस OCD से ग्रसित महिलाएं यूपी, बिहार या दिल्ली, जहां पर भीड़ भाड़ बहुत ज्यादा है या जहां पर गंदगी बहुत ज्यादा फैली हुई है, उन इलाकों में ये OCD ज्यादा पाई जाती है। तो ये मेरा पर्सनल डाटा है, क्योंकि मैंने Contamination OCD अर्थात गंदगी वाली OCD से पीड़ित लाखों लोगों से बात की है और लगभग 4 से 5 हजार लोगों को ठीक भी किया है। ये मेरा पर्सनल व्यक्तिगत अनुभव है। और इस OCD को ठीक करना काफी मशक्कत भरा कार्य रहता है, लेकिन एक एक्सपर्ट काउंसलर, एक एक्सपर्ट थेरेपिस्ट के लिए ये चुनौतीपूर्ण कार्य है, लेकिन ये OCD ठीक भी हो जाती है।
इस OCD में दो खास बात होती है कि एक तो मन के अंदर बिलीफ रोंग बना होता है कि गंदगी कहीं बाहर है, किसी चीज से टच हो गए, दरवाजे से टच हो गए या बाहर नाली से टच हो गए, किसी सफाई वाले से या कूड़े वाले से टच हो गए तो हम गंदे हो गए। ये एक रोंग बिलीफ बना होता है। और दूसरा खास कंपोनेंट इस OCD में रहता है वो है पैटर्न्स डेवलप हो जाना, आदत बन जाना। जैसे हाथ धोना, सफाई करना इनकी आदत में शुमार हो जाता है, इसके बगैर ये रह ही नहीं पाते। जैसे एक शराबी इंसान बिना शराब के नहीं रह पाता है, तो ऐसे ही जिनको एक्सेसिव हाथ धोने की, सफाई करने की आदत होती है वे रह ही नहीं पाते हैं। उनका हाथ खुद ब खुद पानी की तरफ चला जाता है, साबुन की तरफ खुद ब खुद हाथ चला जाता है। तो ये Contamination प्रकार है। इसमें खास लक्षण यही होते हैं कि बार-बार हाथ धोना पड़ता है, बेड पर कोई बैठ जाए तो बेड की चादर को बदलना पड़ता है। और खास लक्षण आजकल कोरोना काल में ये भी सामने उभर कर आया है कि बाहर से कोई भी वस्तु लेकर आओ, उसे धो पोंछो, मोबाइल को भी साफ करो, रिमोट को भी, जहां पर लोगों के हाथ ज़्यादा लगते हों उन स्थानों को पानी से या सैनिटाइजर से साफ कर देते हैं, दरवाजे के हैंडल धो देते हैं। अभी मेरी एक महिला से बात हुई, वो सर्फ से सब कुछ धो दिया करती थी और मैंने भी ऐसा एक घर में देखा है। मैं खुद गया था OCD का इलाज करने, वहां पर देखा वो महिला वॉशरूम के अंदर साबुन ही साबुन घोले बैठी थी, साबुन ही साबुन उसके घर में फैला हुआ था। वो तो सीट के ऊपर अखबार लेकर के बैठती थी। वो सीवियर OCD है। Contamination OCD जब सीवियर हो जाती है, हद से ज्यादा बढ़ जाती है, तो हालत इस कदर हो जाती है कि इंसान दूसरे से टच भी नहीं होता है। पति पत्नी में आपसी रिश्ते खराब हो जाते हैं, फिजिकल रिश्ते बिल्कुल बिगड़ जाते हैं। कोई भी दूसरा टच करता है तो इनको गंदगी महसूस होती है, ये सामने वाले को भी धुला देते हैं या खुद नहाने धोने चले जाते हैं। तो ये कुछ खास लक्षण Contamination OCD के हैं। जैसे कोई चप्पल जूती इनके घर में लेकर आ जाए तो ये फर्श को धो देंगे, जहां जहां पर कोई मेहमान बैठेगा उस स्थान को धो देंगे। रसोई में बहुत ज़्यादा साफ सफाई रखते हैं, कपड़ों की बहुत ज़्यादा साफ सफाई रखते हैं, अलमारी में कपड़ों को दूसरों से टच नहीं होने देते हैं, दूसरों को हाथ नहीं लगाने देते हैं। और ख़ास लक्षण इस OCD में ये भी पाया गया है कि महिलाएं नहाने से पहले सारा कुछ कर लेती हैं, लेकिन नहाने के बाद किसी काम को नहीं करेंगी, क्योंकि इनको ऐसा लगता है कि अब नहा करके मैं शुद्ध हो गई हूँ तो अब किसी भी चीज़ को अगर मैं टच करूंगी तो मैं गंदी हो जाऊंगी। कई बार ऐसा भी इस OCD में ख्याल आता है कि मेरी वजह से दूसरी चीज़ें गंदी हो जाएंगी, या कई बार या ज़्यादातर ये ख्याल बना रहता है कि दूसरी चीज़ों के वजह से मैं गंदी हो रही हूँ, मेरे अंदर गंदगी आ गई है। और इनको ये भी लगता रहता है कि गंदगी फैल जाती है, जिस ऑब्जेक्ट को ये छुएंगी, जिस सामान को ये छुएंगी, वो सामान भी गंदा हो जाएगा। और कई बार ऐसा लक्षण भी इस OCD में उभर आता है कि ये अब अपवित्र हो गई हैं, अशुद्ध हो गई हैं, किसी चीज़ से टच हो गई हैं या इन्होंने फिजिकल कर लिया है तो अब वो अशुद्ध हो गई हैं, अब वो पूजा पाठ नहीं कर सकती हैं, भगवान नाराज हो जाएंगे। तो इस प्रकार का लक्षण भी इस OCD में अक्सर उभर कर सामने आता है। और पीरियड के दिनों में इनको बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है कि जिस चीज़ को छुएंगी वो सामान गंदा हो जाएगा, ये अपवित्र हो चुकी हैं, खून से बहुत एलर्जी इनको होती है। तो ये लक्षण बार बार इस OCD में सफरर को महसूस होते रहते हैं। अब बात करते हैं इस OCD का कारण। अगर आपके घर में पहले से ही कोई OCD का मरीज है, खास करके आपके ब्लड रिलेशन में, जिसमें आपके नाना नानी का परिवार और आपके दादा दादी का परिवार, अगर वहां पर कोई OCD से पीड़ित है या एंजाइटी से पीड़ित है तो आप में होने की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। वरना ये एंजाइटी से पैदा हुआ रोग है। अगर आपके अंदर एंजाइटी का लेवल ज़्यादा है, आप छोटी-छोटी बातों से चिंतित हो जाते हैं, छोटी-छोटी बातें आपको पिंच हो जाती हैं, आप बहुत ज़्यादा विचारों को महत्व देती हैं, सीरियस हो जाती हैं, ओवर थ्रेट का आपके अंदर लक्षण है, खतरों को बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ाकर आप ले लेती हैं, तो आप में ये OCD डेवलप हो जाती है। और इसका इलाज बहुत आसानी से और बहुत मुश्किल दोनों से होता है, क्योंकि अगर आपकी OCD माइल्ड है या मॉडरेट है तब तो काउंसलिंग और साइकोथेरेपी से बहुत जल्दी आप ठीक हो जाएंगे, बिना दवाई ठीक हो जाएंगे। अगर आपकी OCD सीवियर हो गई है, आपको घंटों हाथ धोने में लगते हैं, अगर आप हाथ ना धोएं तो आपकी एंजाइटी कम ही नहीं होती है, आपको कुछ अच्छा भी नहीं लगता है, आप ऐसा महसूस करने लग जाती हैं कि अब तो कुछ हो जाएगा, आप भूल ही जाती हैं कि बिना हाथ धोए भी रहा जा सकता है या बिना साबुन के रहा जा सकता है। और एंजाइटी इतनी ज़्यादा होती है कि आप हाथ धोए बगैर कल्पना भी नहीं कर सकती हैं, तब ये सीवियर OCD बन जाती है। तो इस अवस्था में आपको दवाइयां भी लेनी पड़ेगी, क्योंकि ज़्यादातर ऐसा होता है कि वॉशरूम में कोई छींटा पड़ गया तो आप छींटे को इग्नोर नहीं कर पाती हैं। आप जब तक धोएंगी नहीं, स्नान नहीं करेंगी, तब तक आपके लिए कुछ भी छूना करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तब ये लक्षण सीवियर OCD का है। अगर आप कई बार इग्नोर भी कर देती हैं लेकिन हल्की सी बेचैनी बनी रहती है, लेकिन आप कंपल्शन कर जाती हैं, तो ये मॉडरेट या माइल्ड OCD का लक्षण है। और इसके बाद डेल्यूजन लेवल पर भी OCD चली जाती है। जैसे मैंने बहुत सारी महिलाओं के अंदर ये लक्षण पाया है कि कोई गंदगी उनसे टच भी नहीं हुई है, कोई छींटा उनके ऊपर गिरा भी नहीं है, कुछ उनको लगा भी नहीं है, लेकिन उनको ऐसा लगता है, ऐसा महसूस ही हुआ है कि लग गया है, तब डेल्यूजनल लेवल तक चली गई है। इसके इलाज में दवाइयां भी साथ चलेंगी और काउंसलिंग और साइकोथेरेपी में CBT therapy, hypnotherapy, mindfulness therapy और श्रीमद् भागवत गीता थेरेपी, गीता थेरेपी व अन्य साइकोथेरेपी की मदद से Contamination OCD को बिना दवाई बिल्कुल पूरी तरह से जड़ से खत्म किया जा सकता है। मैंने बिना दवाई हजारों लोगों को ठीक किया है। अगर आप मुझसे ऑनलाइन बात करते हैं तो OCD का इलाज, खास करके Contamination OCD का इलाज ऑफलाइन बेहतरीन होता है। इसके लिए आप घर पर फोन के माध्यम से इलाज ले सकती हैं। मानो तो मौज है, वरना समस्या तो हर रोज है।